om shanti. हमारा बाबा का पुराना चैनल जिस पर सेवा चलती थी वह डिलीट हो चुका है, इसलिए अब इस नए चैनल से सेवा प्रारंभ की है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। om shanti.
om shanti. आज दिनांक 28 january 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो वरदान दिया और लवलीन स्थिति का अनुभव करो के लिए जो पॉइंट दिया उसका मनन करेंगे। बाबा वरदान में बोले, अपनी शक्तिशाली मनसा शक्ति व शुभ भावना द्वारा बेहद सेवा करने वाले विश्व परिवर्तक भव। आज विश्व परिवर्तन करने वाला पिता परमात्मा निराकार हम निराकार आत्माओं को विश्व परिवर्तक भाव का वरदान दे रहे हैं। वरदान में बाबा कह रहे हैं, अपनी शक्तिशाली मनसा शक्ति व शुभ भावना द्वारा बेहद सेवा करने वाले विश्व परिवर्तक भव। डिटेल में बाबा बोले, विश्व परिवर्तन के लिए सूक्ष्म शक्तिशाली स्थिति वाली आत्माएं चाहिए जो अपनी वृत्ति द्वारा श्रेष्ठ संकल्प द्वारा अनेक आत्माओं को परिवर्तन कर सके। बेहद की सेवा शक्तिशाली मनसा शक्ति द्वारा शुभ भावना और शुभ कामना द्वारा होती है। अर्थात बाबा आज हम बच्चों को परिवर्तन के लिए सूक्ष्म शक्तिशाली स्थिति बनाने की श्रीमत दे रहे हैं। बाबा कह रहे हैं, वे आत्माएं परिवर्तन कर सकती हैं जो सूक्ष्म शक्तिशाली हैं। सूक्ष्म शक्तिशाली अर्थात जिन्हें आत्म अभिमानी रहने का अभ्यास हो, सदा खुद को आत्मा अनुभव करें और सर्व आत्माओं को भी आत्मा अनुभव करें, क्योंकि जितना जितना खुद को आत्मा अनुभव करेंगे उतना उतना सर्व आत्माओं के प्रति दृष्टि वृत्ति श्रेष्ठ होगी, श्रेष्ठ संकल्प होंगे, शुभ भावना होगी और शुभ कामना होगी। तो ऐसी शक्तिशाली मनसा द्वारा सेवा करना है, परिवर्तन करना है, जिससे परिवर्तन हो सके, ऐसी सूक्ष्म शक्तियां अपने में धारण करनी है। तो खुद को निराकार आत्मा अनुभव करना है, सूक्ष्म शरीरधारी फरिश्ता अनुभव करना है, जिससे बेहद की सेवा हो सके। अब हम बच्चों को बेहद का बाप बेहद की सेवा के लिए निमित्त बनाते हैं। तो हम आत्माएं सूक्ष्म शरीर धारण कर विश्व के कोने-कोने में एक-एक आत्मा को मनसा सकाश देते हैं। तो अपनी शुभ भावना, शुभ कामना, श्रेष्ठ वृत्ति, श्रेष्ठ संकल्प द्वारा सर्व आत्माओं का परिवर्तन के लिए हद से निकलकर बेहद में सेवा करनी है। खुद को आत्मा अनुभव करना है। जितना जितना आत्मा अनुभव करेंगे उतना उतना शक्तियों से भरपूर संपन्न संपूर्ण बनेंगे। आगे बाबा बोले तो सिर्फ स्वयं के प्रति भावुक नहीं, लेकिन औरों को भी शुभ भावना शुभ कामना द्वारा परिवर्तन करो। बेहद की सेवा व विश्व प्रति सेवा बैलेंस वाली आत्मा आत्माएं कर सकती हैं। तो भावना और ज्ञान, स्नेह और योग के बैलेंस द्वारा विश्व परिवर्तक बनो। तो बाबा आज हम बच्चों को श्रीमत दे रहे हैं कि भावुक नहीं, लेकिन सर्व के प्रति शुभ भावना शुभ कामना द्वारा सर्व आत्माओं का, प्रकृति के पांचों तत्वों का, अर्थात सारे विश्व का परिवर्तन करना है। तो बेहद की सेवा व विश्व प्रति सेवा का बैलेंस रखना है। भावना और ज्ञान, स्नेह और योग का बैलेंस रख विश्व परिवर्तक बनना है। तो बाबा की श्रीमत अनुसार हम बच्चों की दृष्टि वृत्ति, भावना, ज्ञान, स्नेह, योग सभी का बैलेंस ऐसा हो कि सभी में हम बच्चे शक्तियों से संपन्न हो, संपूर्ण हो, संतुष्ट हो। क्योंकि जो आत्माएं संपन्न होंगी, संपूर्ण होंगी, संतुष्ट होंगी, वे ही सर्व आत्माओं की सेवा कर सकेंगी। तो हम आत्माओं को स्नेह के साथ साथ योग, बाबा से सदा हमारा कनेक्शन हो, सदा बाबा के ज्ञान का मनन चिंतन चलता रहे, सदा सर्व आत्माओं के प्रति शुभ भावना शुभ कामना हो, तो हम विश्व परिवर्तक बन सकेंगे। स्लोगन में बाबा बोले, बुद्धि रूपी हाथ बाप दादा के हाथ में दे दो तो परीक्षाओं रूपी सागर में हिलेंगे नहीं।
बुद्धि रूपी हाथ बाप दादा के हाथ में दे दो तो परीक्षाओं रूपी सागर में हिलेंगे नहीं। बाबा कहते हैं कि जो आत्माएं पिता परमात्मा सर्वशक्तिमान को अपना साथी बनाकर रखती हैं, कैसा भी परिस्थिति हो, कैसी भी सागर में लहरें हों, उन बच्चों की नाव हिलेगी डुलेगी नहीं, डूबेगी नहीं, वह अचल अडोल रहेगी। तो बाबा के हाथ में अपना बुद्धि रूपी हाथ देना है तो कैसी भी परीक्षा हो, कैसी भी परिस्थिति हो, हर परिस्थिति को हम सहज पार कर लेंगे, क्योंकि सर्वशक्तिमान बाप जब साथ है तो फिर डरने की क्या बात है। लवलीन स्थिति के लिए बाबा ने हमें पॉइंट दिया, जब मन ही बाप का है तो फिर मन कैसे लगाएं, प्यार कैसे करें, यह प्रश्न ही नहीं उठ सकता, क्योंकि सदा लवलीन है। प्यार स्वरूप मास्टर प्यार के सागर बन गए तो प्यार करना नहीं पड़ता, प्यार का स्वरूप हो गए। जितना जितना ज्ञान सूर्य की किरणें व प्रकाश बढ़ता है, उतना ही ज्यादा प्यार की लहरें उछलती हैं। जितना जितना ज्ञान सूर्य की किरणें व प्रकाश बढ़ता है, उतना ही ज्यादा प्यार की लहरें उछलती हैं। तो हम बच्चों को जितना जितना बाबा के करीब रहना है, उतना उतना बाबा से हमें प्रकाश मिलेगा, बाबा के प्यार की लहरें मिलेंगी, बाबा के प्यार में हम समाये रहेंगे। तो लवलीन स्थिति के लिए आज बाबा ने हमें श्रीमत दी कि जब तुम बच्चे कहते थे कि तन मन धन सब कुछ तेरा, तो जब सब कुछ बाबा का है तो फिर मन लगाना नहीं पड़ेगा, वह सहज ही लगा होगा, बाबा के पास ही होगा। तो हम बच्चों के मन और बुद्धि जितना जितना बाबा पर एकाग्र होंगे, उतना उतना लवलीन स्थिति का अनुभव कर सकेंगे।
हमें मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। तो अपना तन मन धन, समय संकल्प सब कुछ बाबा पर अर्पण करना है। बाबा के ज्ञान के मनन चिंतन में, बाबा की याद की लगन में मगन रहना है। बाबा की सेवा के काम में स्वयं को अर्पण कर देना है। तो बाबा भी याद रहेगा, सेवा भी याद रहेगी और उच्च पद भी प्राप्त होगा और लवलीन स्थिति का अनुभव भी करते रहेंगे। अच्छा, om shanti.
om shanti. हमारा बाबा का पुराना चैनल जिस पर सेवा चलती थी वह डिलीट हो चुका है, इसलिए अब इस नए चैनल से सेवा प्रारंभ की है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। om shanti.